जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को। आज हम लोग बात करेंगे कि आपको साधना के दौरान भय क्यों लगता है। भय के ऊपर मैं एक वीडियो बना चुका हूँ जिस पे मैंने वैज्ञानिक तथ्यों के बारे में बात की है कि क्यों हमें डर लगता है, क्यों हमें साधना के समय अजीब अनुभूतियाँ होती हैं, हमारा शरीर उस समय क्या प्रतिक्रिया देता है और हमारे शरीर में क्या बदलाव होते हैं। इसके बारे में एक वीडियो मैं पहले बना चुका हूँ, आप लोग चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। परंतु इस वीडियो में हम बात करेंगे सामान्य रूप से लगने वाले भय की, कि व्यक्ति चाहता तो है कि वो साधना करे लेकिन उसको डर रहता है। ये डर ज़रूरी नहीं है कि साधना के समय पे ही लगे। देखिए, सबसे पहले आप लोग ये समझिए कि चाहे कोई अघोरी हो, चाहे कोई कितना भी बड़ा साधक हो, उसे शुरुआती दौर में डर लगता ही है। ऐसा कोई नहीं है जिसका जन्म ही शमशान में हुआ, वो पैदा होती वो शमशान में ही बैठ गया, उसने कभी बाहर की दुनिया देखी ना हो, उसको डर ना लगता हो किसी से, ऐसा कोई नहीं होता। सबका जन्म परिवार में हुआ है और कोई कितना भी कहे कि मुझे डर नहीं लगता, मुझे डर नहीं लगता, कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं या कोई ना कोई बात ऐसी होती है जिससे किसी ना किसी को डर लगता है। अब अगर कोई है ऐसा जो कहता हो कि मुझे डर नहीं लगता तो मैं उससे मिलना चाहूँगा। उज्जैन में आकर के काल भैरव अष्टमी पर मुझसे मिलिएगा अवश्य, अगर आप में से कोई है ऐसा जिसको डर नहीं लगता। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि ये डर क्यों लगता है। मतलब एक सामान्य व्यक्ति के हिसाब से छोड़ दीजिए, हम इतनी साधनाएं करने के बाद, इतना कुछ देखने के बाद, आज भी जब हम अपने आप को ये बोलते हैं कि अब मैं सब कुछ देख चुका हूँ, अब मुझे किसी चीज़ से डर नहीं लगता, फिर दो दिन बाद कोई ऐसी बात हो जाती है कि जिससे मन कांप जाता है, डर जाते हैं हम लोग। हम लोग भी डर जाते हैं। मैं झूठ नहीं बोलूँगा कि मेरे को किसी चीज़ से डर नहीं लगता, भैया मेरे को डर लगता है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनसे मेरे को डर लगता है। तो ऐसा कोई नहीं होता जिसको डर नहीं लगे। अब ये बात मैं इसलिए नहीं कह रहा कि मेरे को डर नहीं लगता या मैं डर जाता हूँ, ये एक सामान्य साइकोलॉजी है जो हर इंसान में होती है। जो व्यक्ति ये कहता है कि उसे डर नहीं लगता, इसके दो कारण हो सकते हैं। या तो उस व्यक्ति ने सब कुछ देख रखा है, सब किसी हर चीज़ का सामना कर रखा है और उसे किसी चीज़ से भय नहीं लगा। दूसरा कारण ये हो सकता है कि उसने अभी तक कुछ देखा ही नहीं है। ठीक है, ऐसे लोग जब बाथरूम में कॉकरोच भी देख लेते हैं ना तो बाथरूम नहीं करते डर के मारे।
लेकिन एक सबसे बड़ा प्रश्न ये उठता है, अब ज़रूरी नहीं है ना कि हर बार गलती हमारी ही हो। कभी-कभी साधना के अंदर, तंत्र के अंदर ऐसी परिस्थितियाँ बन जाती हैं कि कितना भी मजबूत हृदय वाला व्यक्ति हो, कितना भी उसका मस्तिष्क तेज़ हो, वो डर जाता है और इसमें उसकी गलती कोई नहीं है। वहाँ पर ऊर्जाएं कह लीजिए या जिन देवताओं की आप साधनाएं कह लीजिए जो आप कर रहे हैं, ये ऐसी परिस्थितियाँ वहाँ पर पैदा कर देती हैं कि जिससे व्यक्ति डर जाता है। इसके तीन लेवल होते हैं, तीन स्तर होते हैं इस डर के। अगर ये डर आध्यात्मिक है तो, अगर आप वैसे ही फट्टू हो तो तो बात ही अलग है। वैसे ही फट्टू होने का मतलब ये है कि अगर आपको अकेले में शमशान जाने को भी बोल दिया जाए तो आप डर जाओगे। तो अगर आप इस प्रवृत्ति के व्यक्ति नहीं हो तो तीन स्तर होते हैं जिनसे कि आध्यात्मिक रूप से व्यक्ति को डराया जाता है। सबसे पहला स्तर ये होता है कि आप लोग अंधेरे में बैठ करके जाप कर रहे हो, साधना कर रहे हो, आंखें बंद हैं आपकी। उस समय वहाँ पर कोई ऐसी गतिविधि हो जाए जो अनएक्सपेक्टेड हो, जिसको आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे, चाहे वो किसी सामान का गिरना हो, चाहे वो गर्मी या ठंड का लगना हो। अब देखिए क्या है ना कि जिसे मैं डर कह रहा हूँ या जिसे मैं परिस्थितियाँ आपको बता रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है कि ये हर व्यक्ति के लिए समान रूप से लागू होती हों। ज़रूरी नहीं है कि हर व्यक्ति सामान गिरने से डर जाता हो, हर व्यक्ति को के साथ में कोई अप्रत्याशित चीज़ हो जाए तो वो डर जाए, लेकिन ये चीज़ें होती हैं। और अगर आप इनमें से नहीं है तो फिर आपको ये बात अपने ऊपर लेने की ज़रूरत नहीं है। आप ऐसा मत सोचिएगा कि मैंने आपको कोई गलत बात बोल दी है, और सोच भी लेंगे तो मेरा कुछ बिगड़ने नहीं वाला उससे। तो ये होता है पहला स्तर। अब हम इसको समझते हैं कि ये क्यों होता है। आप नॉर्मल मंत्र जाप कर रहे हो, ठीक है, शरीर के तापमान में बदलाव होना, इसका सबसे मुख्य कारण होता है आपका वो मंत्र जाप, उस मंत्र के जाप के अक्षर और उस मंत्र जाप की फ्रीक्वेंसी। इन तीन चीज़ों पे आपके शरीर का तापमान निर्भर करता है, क्योंकि मंत्र मैंने पहले भी बताया है कि एक निश्चित फ्रीक्वेंसी में, एक निश्चित ऊर्जा पे वो सेट होते हैं, एक निश्चित प्रक्रिया के लिए, एक निश्चित कार्य के लिए वो मंत्र सेट होते हैं। जब उन मंत्रों का जाप किया जाता है तो वो फ्रीक्वेंसी आपके शरीर के साथ ही इंटरचेंज करती है, आपके शरीर के साथ ही संपर्क करती है, क्योंकि आपका शरीर ही सबसे पास है उन मंत्रों की ऊर्जा के, जिस कारण से आपके शरीर में बदलाव होते हैं। दूसरे शब्दों में इसको समझे तो ये इसे ऐसे समझिए कि आपके शरीर को जानबूझ करके उन मंत्रों द्वारा बदला जाता है ताकि वो दिव्य शक्तियाँ या फिर वो निकृष्ट शक्तियाँ या फिर वो इतर योनि की शक्तियाँ जिनकी आप साधना कर रहे हो वो आपको संपर्क कर सकें।
इसको ऐसे भी समझिए। तो शरीर के तापमान में बदलाव होना ये कोई बड़ी बात नहीं है। नॉर्मली मंत्र जाप लोग जब करते हैं तो बहुत कम ऐसा होता है कि किसी के शरीर का तापमान गिर जाए। नॉर्मली लोगों के शरीर का तापमान बढ़ जाता है, उन्हें गर्मी लगती है, उन्हें ऊष्मा का आभास होता है। तो इन चीज़ों से घबराने की कोई ज़रूरत है नहीं। ये है पहली चीज़। दूसरी चीज़, जब भी आप ध्यान में आपको दर्शन होते हैं कभी भी, अब फिर से मैं एक बात कह दूं कि ये बात भी हर किसी के लिए लागू नहीं होती है, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो इमेजिनेशन बहुत ज़्यादा करते हैं। क्योंकि क्या होता है कि देखिए, जब आपको कोई दर्शन देता है, कोई देवी देवता दर्शन आपको देते हैं, कोई भूत प्रेत आपको दर्शन देता है, आप लोगों ने सुना होगा अक्सर ये बात कि कुछ लोगों ने भूत प्रेतों की भी साधना की, चुड़ैलों पिशाचनियों की भी साधना की, और वो पिशाचनियाँ सुंदर रूप धारण करके उनके साथ रहती हैं। मैंने सुना है, बहुत सारी किस्से कहानी ऐसी सुनी है मैंने, और मेरे भी कुछ शिष्य ऐसे हैं जिन्होंने इस तरीके की साधनाएं पहले की थी, तो उनके जो अनुभव थे मैं उस आधार पर ये बात कह रहा हूँ कि जब वो व्यक्ति भूत पिशाच की या फिर चुड़ैल पिशाचनी यक्षिणी इनकी साधना वो लोग कर लेते हैं, तो आरंभिक दौर में, शुरुआती दौर में उनको एक बीभत्स रूप के दर्शन उसके होते हैं, परंतु बाद में उनका वो रूप जो होता है विभत्स से सौम्य हो जाता है, सुंदर हो जाता है, और वो उनके साथ रहते हैं। तो एक छोटी सी बात यहाँ पर समझिए कि अगर एक पिशाच में या फिर एक पिशाचनी में इतना सामर्थ्य है कि वो अपनी इच्छा के अनुसार अपने रूप को सौम्य या उग्र कर सके, तो क्या देवी या देवताओं में ये सामर्थ्य नहीं होगा? जो लोग कहते हैं, बहुत सारे लोग ये बात आप लोगों ने सुना होगा कि मुझे काल भैरव के दर्शन सौम्य रूप में होते हैं, बालक रूप में मेरे को काल भैरव दिखाई देते हैं, मुझे माता काली एक छोटी बच्ची के रूप में दिखाई देती हैं। सुनिए ना, तो ये चीज़ें क्यों होती हैं? परंतु अगर आप इन लोगों से पूछेंगे, इनके आरंभिक अनुभव या आरंभिक दर्शन जब आप इनसे पूछेंगे तो आपको बताएंगे कि जो काल भैरव आज इनको बालक के रूप में खेलते हुए दिखाई देते हैं, यही काल भैरव शुरुआती दौर में एक बीभत्स भयानक रूप धारण करके उनके सामने प्रकट हुए थे, जिसको देख करके उनके अंतरात्मा कांप गई थी। तुलसीदास जी ने भगवान राम के बारे में लिखा हुआ है बहुत कुछ। उनमें एक ग्रंथ में ये भी लिखा हुआ है कि भगवान राम ने जब माता तारा की साधना की थी तो माता तारा ने भी उनको एक विभत्स रूप में ही दर्शन दिए थे। बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि भगवान श्री राम ने माता तारा की सिद्धि की थी तांत्रिक प्रक्रिया द्वारा। वशिष्ठ ऋषि ने माता तारा की साधना की थी। तो इन लोगों को भी जब भगवती तारा के दर्शन हुए थे तो इनको उनका एक विभत्स रूप देखने को मिला था। बल्कि भगवती तारा का जो स्वरूप है, माता तारा का जो स्वरूप है, विभत्स नहीं है, वो सौम्य है।
तारा वो जो तारण करने वाली है, जो पालने वाली है, तो एक पालक का स्वरूप विभत्स नहीं हो सकता। परंतु फिर भी इन लोगों को उनके दर्शन विभत्स रूप में हुए थे, परंतु बाद में उनके वो दर्शन सौम्य हो गए थे। बहुत सारे लोगों के साथ में ये चीज़ होती है, मेरे साथ में भी कई बार हुई है कि कुछ देवी देवताओं की, कुछ देवी देवता भी क्यों, कपाल भैरव बाबा की ही बात कर लेते हैं। बाबा कपाल भैरव के भी जब आरंभिक दर्शन हुए थे तो भयानक रूप में हुए थे। आज के समय में भले बात अलग है, आज के समय में बाबा कपाल भैरव मित्रवत व्यवहार करके रखते हैं साथ में, परंतु एक समय वो भी था जब बाबा कपाल भैरव की पहली छवि देख करके मेरे को चार दिन बुखार चढ़ा हुआ था, मैं भय से कांप रहा था उनके बारे में सोचने मात्र से भी। परंतु आज अगर मेरे को वो चीज़ नहीं होती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं ये बोल दूँ कि मेरे को किसी चीज़ से डर नहीं लगता। बहुत सारी चीज़ें हैं जिनसे मैं आज भी डरता हूँ, परंतु वो डर अब एक सामान्य व्यक्ति के स्तर का नहीं रहा, वो डर ख़त्म हो चुका है। मतलब कि अब अगर कोई कहे कि शमशान में बैठ के जाप करना है, रात भर अकेले बैठे रहना है, मंदिरों में हम लोग अकेले रहते हैं, कपाल भैरव बाबा के मंदिर में शमशान में वहाँ पे अकेले बैठे रहते हैं, कुछ नहीं होता, कोई दिक्कत नहीं, किसी प्रकार का कोई डर नहीं, कोई घबराहट नहीं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं ये बोल दूँ कि मेरे को अब किसी चीज़ से डर नहीं लगता। लगता है, आज भी डर लगता है, परंतु अब हमें ये भरोसा रहता है कि जब बाबा की कृपा है तो कुछ गलत नहीं होगा। यही एक भावना है जो मन से सारे डर निकाल देती है, सारे डर ख़त्म कर देती है। जब आज भी जब एक अनुभव आप लोगों को मैं अपना बताना चाहूँगा यहाँ पर, अपना मेरा खुद का अनुभव है, मैं और मेरा एक शिष्य पिछले साल अक्टूबर में बाबा कपाल भैरव के मंदिर में उनकी मूर्ति को पेंट करने के लिए गए हुए थे। तो रात के तीन बजे का समय था, हम लोगों ने दोपहर को दो बजे से शुरू किया था, रात को तीन बज गए थे। अब आप सोचेंगे कि एक मूर्ति को पेंट करने में कितना समय लगेगा, तो ऐसा है कि हम लोग कोई प्रोफेशनल पेंटर तो है नहीं, ठीक है। तो हम लोगों को कलर मैच करने में हम लोग ये देख रहे थे कि कहीं से कलर कम ज़्यादा ना हो जाए, कहीं से ऐसा ना लगे कि यहाँ ज़्यादा हो गया यहाँ कम हो गया। एक एक चीज़ हमने उनकी बड़ी बड़ी सरीखी से उसको हमने करा, तो समय लग गया। रात को करीब तीन सवा तीन बज गए थे। तो हमारे शिष्य ने सोचा कि क्यों ना बाकी शिष्यों को भी बाबा की छवि के दर्शन करवाया जाए। जब बाबा की छवि का मूर्ति का पूरा का पूरा पेंट का कार्य पूरा हुआ तो उनको उन्होंने सोचा कि ये जो स्क्रीन पे अभी आप फ़ोटो देख रहे हैं ये उसी समय की फ़ोटो है, ये जो हमने पेंट करी थी। तो हमने शिष्यों को वीडियो कॉल किया अपने ग्रुप में, मतलब जूम के माध्यम से हम लोगों ने वीडियो कॉल किया शिष्यों को और उनको दर्शन करवाने लगे। तो जो मेरे शिष्य थे वो दर्शन करते करते लेकर के उनको नीचे चले गए विक्रांत भैरव बाबा के मंदिर में। जब वो नीचे चले गए तो मुझे ऐसा आभास हुआ कि मेरे बगल वाली दीवार पे, यानी कि अगर जो लोग कपाल भैरव बाबा के मंदिर में उज्जैन में गए हैं वो लोग ये बात जानते होंगे कि अगर इस तरफ रोड है जैसे, तो उस तरफ जो है बाबा के जंगल है पूरा का पूरा।
उस तरफ मुझे ऐसा लगा कि कोई है जो सांस ले रहा है बहुत ज़ोर ज़ोर से, मतलब कि वो उस दीवार के पास सांस ले रहा था तो मुझे बाबा की मूर्ति के पास सुनाई दे रही थी, इतनी तेज़ तेज़ आवाज़ें। तो मैंने इग्नोर किया। मैं मेरे को पता तो था कि कोई ना कोई चीज़ ही होगी, क्योंकि ऐसी हरकतें रात को शमशान में हर कोई नहीं कर सकता। तो मैंने किसी को बोला नहीं, मैंने किसी को क्या, वहाँ पे मेरा कोई जो शिष्य था मैंने उसी को बोल सकता था, लेकिन उसको भी मैंने बोला नहीं। तो जब मूर्ति का काम ख़त्म करके मैं हाथ धोने के लिए अपने गया पीछे की तरफ, तो जब मैं वापस आया तो मेरा शिष्य मेरे को बोलता कि गुरुजी मेरे को ऐसे ऐसे वहाँ पर लगा कि कुछ है। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि मैंने उसको नहीं बताया कि मैंने कुछ सुना या मैंने कुछ देखा। ये वो बंदा मेरे को सामने से बता रहा है, ठीक उसी जगह पे, ठीक उसी पॉइंट पे जहाँ पर मेरे को आभास हुआ था। लेकिन अब हम लोग दोनों के दोनों एक सेकंड के लिए घबरा गए। क्यों? क्योंकि मेरी एक आदत है कि मैं भूत प्रेतों को थोड़ा सा दबा के रखता हूँ। दबा के रखने का मतलब ये है कि मेरी मेरी एक ही आदत है, अगर मेरे साथ में कोई चीज़ उल्टी सीधी लगी है ना तो मैं एक ही बात बोलता हूँ, मैंने कहा जब तक बाबा की कृपा है तब तक कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। हालांकि ये चीज़ गलत है, मेरे को पता है, लेकिन वो बोलते हैं ना कि प्यार इतना ज़्यादा है बाबा से कि पता है कि अगर गलती भी होगी तो बाबा संभाल लेंगे, मारेंगे दो थप्पड़ खुद ही मार लेंगे, लेकिन किसी को मारने नहीं देंगे, इतना भरोसा उनके ऊपर है। तो मैंने जैसे ये बात अपने शिष्य को बोली, मैंने कहा कि जब तक बाबा के मंदिर में खड़े हो तब तक चिंता मत करो, तब तक कुछ नहीं होगा। तो उसके कान में एक आवाज़ पड़ी, मेरे शिष्य के कान में एक आवाज़ पड़ी कि जब तक मंदिर में हो तभी तक बचे हुए हो, ठीक है, मंदिर से बाहर निकलोगे तो क्या होगा। अब ये सुन कर के भैया वो शिष्य मेरा ठंडा पड़ गया वहीं पे, क्योंकि ऐसा नहीं है कि वो कोई नौसिखिया बंदा है, वो कोई आजकल का दो, दो चार महीने का सीखा हुआ बंदा है। वो व्यक्ति अगर मैं बात करूँ तो मेरा जो शिष्य है वो तंत्र क्षेत्र में मेरे से भी पुराना है, मेरे से भी पहले चौदह साल का अनुभव उसको है। आज की डेट में उसका अनुभव कुल मिलाकर के बीस साल का है, अट्ठारह बीस साल का है तंत्र में। तो वो कांप गया। परंतु बाबा की कृपा से, जैसा कि मैंने बोला, बाबा की कृपा से सब कुछ समट सिमट गया, कुछ नहीं हुआ, कोई दिक्कत नहीं हुई, कोई परेशानी नहीं हुई, आज तक कोई दिक्कत नहीं हुई। तो ये एक अनुभव था छोटा सा जो हमें बाबा कपाल भैरव के मंदिर में वहाँ पर हुआ था। अब इससे क्या होता है, इससे क्या समझ में आता है कि ज़रूरी नहीं है कि अगर आप बहुत सारी साधनाएं किए हुए हो, अगर आप शमशान में साधनाएं किए हुए हो। जिस शिष्य की मैं बात यहाँ पे बता रहा हूँ, ये शिष्य मेरा, जो लोग जानते हैं उन लोगों को पता होगा कि मुरादाबाद में गुलाबबाड़ी के शमशान में दस साल साधना किया हुआ बंदा है ये, जो आज की डेट में मेरा शिष्य है। और मुरादाबाद का गुलाबबाड़ी शमशान मेरा खुद का देखा हुआ शमशान है, अत्यंत बीभत्स, भयानक, क्रूर, उल्टी सीधी चीज़ें वहाँ पे हुई पड़ी सारी की सारी। तो ये चीज़ है। तो वो कोई नौसिखिया नौसिखिया बंदा नहीं है, उसने सब कुछ देखा है, सब कुछ खुद किया हुआ है, अपने हाथों से मुर्गे बकरे काट काट के दिए हैं उसने।
सब कुछ देखा हुआ है, लेकिन फिर भी आज के डेट में भी जब ऐसी कोई चीज़ होती है तो वो कांप जाता है, डर लग जाता है। ये डर क्यों लग जाता है? क्योंकि डर हमेशा वहीं लगता है जहाँ पर कोई ना कोई चीज़ या तो आपको प्राप्त होने वाली होती है या फिर आप अपने आप को बहुत शक्तिशाली समझने लग जाते हो। जब आप अपने आप को बहुत शक्तिशाली समझने लग जाते हो तब भी आपको आपकी औकात दिखाने के लिए कुछ ऐसी चीज़ें की जाती हैं जिनसे कि आप डर जाओ। ठीक है? तो अगर आपका विश्वास आपके देवता के प्रति प्रबल है, और विश्वास में आपको ये चीज़ भी बता देता हूँ कि विश्वास एक ही के प्रति प्रबल हो सकता है। ऐसा नहीं कि आप बीस देवताओं की पूजा करो, आप बीसों के प्रति बोलो कि नहीं मेरे को बीसों पे विश्वास है। जब आपके ऊपर संकट आएगा, जब आप कहीं फंसोगे, तो उस एक शक्ति का ही नाम याद आता है, उस एक देवता का ही नाम याद आता है जिस देवता की कृपा आपके ऊपर सबसे ज़्यादा है या जिस देवता को आप बहुत ज़्यादा भाव से मानते हो। जैसे कि अगर मैं कहीं भी फंसता हूँ तो मेरे मुंह पे, भले मैंने हनुमान जी की भी साधना की हुई, दुर्गा सप्तशती भी की हुई है, शिव महादेव के भी जाप किए हुए हैं, शिव पुराण की साधना की हुई है, बहुत कुछ किया हुआ है, परंतु आज भी जब कहीं फंसता हूँ ना, जब कहीं लगता है कि नहीं अब नहीं, यहाँ पे मेरे से काम नहीं होगा, तो मेरे को बाबा कपाल भैरव के अलावा दूसरा कोई याद ही नहीं आता। अब समस्या ये हो गई है कि मंदिर हनुमान जी का दिखता है तो बाबा कपाल भैरव याद आते हैं, मंदिर राम जी का दिखता है तो बाबा कपाल भैरव याद आते हैं, मंदिर शिव जी का दिखता है तो बाबा कपाल भैरव याद आते हैं। अब परिस्थिति ये है। तो विश्वास एक के प्रति ही प्रबल रखिए और वही शक्ति जो है आपकी आवश्यकता, आपकी ज़रूरत, आपकी बुरे समय में आपका साथ देगी। ठीक है? तो ये है दूसरा कारण। तीसरा कारण ये होता है आपके भय का, और ये कारण बहुत आध्यात्मिक है, मतलब कि ये वही व्यक्ति समझ सकता है जिसने वाकई में ध्यान मार्ग में या फिर किसी भी मार्ग माध्यम से देवता के दर्शन किए हों। ये चीज़ वही जानता है कि किसी भी शक्ति, कोई भी शक्ति जब आपको दर्शन देने आती है तो वो अपना विभत्स रूप धारण करके ही आती है। क्यों? कारण है, जब आप एक देवता की कृपा प्राप्त करते हैं, उससे भी बढ़कर के जब आप एक देवता को अपने अंग संग रखने लगते हैं, यानी कि वो देवता आपके साथ आपके मित्र के रूप में, आपके भाई के रूप में, आपके पिता के रूप में, आपकी माता के रूप में रहने लगते हैं, तो वो आपको जानबूझ करके डराते हैं, अपना विभत्स रूप दिखाते हैं। अब या तो आप उस विभत्स रूप का सामना करके अपने डर के ऊपर विजय प्राप्त करके उन्हें अपने संग में बिठाओ, और या फिर आप उनके विभत्स रूप से भय खा करके उनके प्रति एक गलत धारणा बना करके उनसे दूरी बना लो। मैक्सिमम केसेस में दूसरे वाला काम होता है कि वो लोग ये सोचने लग जाते हैं कि अरे भैरव तो बड़े भयानक है, काली माता तो बड़ी भयानक है, वो तो खून पीती है, वो तो ये पीती है। ये जो आधे कुत्ते के बच्चे आकर के मेरे कमेंट सेक्शन में भौंकते हैं ना कि माता काली खून मांगती है, ये वही लोग हैं जिन्होंने किसी किताब में ये पढ़ लिया है कि काली माता ने इनको ऐसे ऐसे दर्शन दिए थे। ठीक है, तो कोई भी चीज़ जब आपको अपने विभत्स रूप के दर्शन करवाती है तो उसके मुख्य एक ही कारण होता है, और वो ये है कि वो शक्ति आपके भीतर के भय को समाप्त करना चाहती है। वो शक्ति आपके भीतर की कुंठा को समाप्त करना चाहती है, जिससे कि आप उस देवता की कृपा के हकदार बन सको, उस कृपा को संभाल सको। शुद्ध बुद्धि होना बहुत आवश्यक है देवता की कृपा के लिए। यदि आपकी बुद्धि शुद्ध नहीं है तो आप उस देवता की कृपा को अर्जित तो कर लोगे, लेकिन रख नहीं पाओगे संभाल के अपने पास में, क्योंकि बहुत कुछ देना पड़ता है। साधना सिद्धि, तंत्र मंत्र, ये चीज़ें केवल दो दिन, दस दिन, बीस दिन या पचास दिन या एक साल के भी जाप की नहीं है। आपको अपने जीवन का एक अमूल्य भाग इस क्षेत्र को देना होता है। और वास्तविकता ये है साधना क्षेत्र की कि इसके अंदर आपको मिलेगा क्या वो नहीं पता, लेकिन चला क्या क्या जाएगा उसकी कोई गारंटी नहीं है। कोई नहीं जानता कि आपको, आप पूरी ज़िंदगी भी अगर भगवती के जाप करते रहो या भैरव बाबा के जाप करते रहो तो भैरव बाबा आपको दर्शन देने आएंगे। हाँ, खून पीने मांगने आएंगे वो अलग बात है, दर्शन नहीं देने आएंगे। कभी आप भगवान भैरवनाथ के उस स्वरूप के दर्शन नहीं कर पाओगे जो स्वरूप एक राजस्व वाला स्वरूप है। और अगर कोई है ऐसा जो बोलता हो कि उसने भगवान के काल भैरव के राजस्व स्वरूप के दर्शन किए हैं, एक राजा के रूप में उनके दर्शन किए हैं, हाँ ना, उज्जैन में मिलेंगे, करेंगे चर्चा। हम भी तो देखें कि बाबा कपाल भैरव के राजस्व स्वरूप का ध्यान करने वाले ऐसे कितने लोग हैं जिनको वास्तविकता में इस बात का ज्ञान है कि बाबा कपाल भैरव का राजस्व स्वरूप कैसा है। बहुत इच्छा है किसी के मुंह से सुनने की कि उसने कपाल भैरव को राजा के रूप में देखा है। तो यही थी आज की इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी बात समझ में आई होगी। अगर आई होगी तो अच्छी बात है, नहीं आई होगी तो आप सवाल पूछ लीजिएगा अपने, कोशिश की जाएगी जवाब देने की। और मेरी बातों से सहमत होना या असहमत होना, देखिए मैं आपको ना अपनी बात से सहमत करवाना चाहता हूँ ना अपनी बात से असहमत करवाना चाहता हूँ। जिसकी जैसी बुद्धि वैसा वो सोचे, कहीं से कहीं तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, ठीक है। अभी के लिए इस वीडियो में केवल इतना ही। जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को।